हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to our channel programming with Vishal. तो गाइस, एक प्रोजेक्ट पे अभी काम कर रहा हूं मैं और उसमें मुझे ज़रूरत पड़ी है Sentiment Analysis की। तो मुझे लगा यार एक वीडियो भी जो है हमें एक बना लेना चाहिए। हमने अभी तक कोई भी वीडियो Sentiment Analysis से रिलेटेड नहीं बनाया है। तो गाइस, Sentiment Analysis का काम बेसिकली ये होता है कि जो आपका कंटेंट है, लेट्स से कुछ सेंटेंस है, टेक्स्ट है, तो ये उसका एनालिसिस करता है आपको और ये बताता है कि ये पॉजिटिव है, नेगेटिव है, न्यूट्रल है। नॉर्मली इस तरीके की चीजें हमें जरूरत पड़ती है जब हम लोग कुछ एक एनालिटिक सिस्टम बना रहे होते हैं, एनालिसिस सिस्टम बना रहे होते हैं। तो इसी तरीके एक सिस्टम पे अभी मैं यहाँ पे काम करता हूँ। नॉर्मली गूगल का यूज करता हूँ मैं जब भी मुझे सेंटिमेंट निकालना होता है, लेकिन वो पेड है और अभी जो मुझे जरूरत पड़ी है वो एक फ्री के वर्जन की यहाँ पे जरूरत पड़ी है। तो गिटहब पे लाइब्रेरी है, इसको पहले भी मैंने यूज किया हुआ है, वही सेम टू सेम लाइब्रेरी का यहाँ पे मैं यूज करने वाला हूँ। क्विकली है, छोटा सा चार पांच लाइन का कोड है खाली, वो आपको सारी फंक्शनलिटी जो है यहाँ पे करके दे देगा। सबसे पहला काम हमें ये करना पड़ेगा, हमें इसको कंपोजर में जाना पड़ेगा और एक बार इसकी कमांड को रन करना पड़ेगा। तो इसको कर लेते हैं कॉपी और मैं यहाँ पे जाके कंपोजर में जाके इसे रन कर देता हूँ। अब ये कंपोजर में जो कमांड रन कर रहे हैं, अब ये I guess मैं अज्यूम कर रहा हूँ आपको पता होगी, लारावेल के सीरीज और भी कई चीज़ें हमने करी हैं, उसमें ऑलरेडी हमने सारी चीज़ें जो है देखी हुई हैं। तो जब तक मेरा ये इंस्टॉल हो रहा है, चलिए जी इंस्टॉल जो है यहाँ पे हो गया। चलते हैं जी एक बार कोड पे और PHP को हम लोग कर लेते हैं स्टार्ट। अब जब भी कोई लाइब्रेरी को अगला हम लोग रन कराते हैं तो सबसे पहले हमें उसकी ऑटो लोड की फाइल को इंक्लूड कराना होता है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ vendor slash auto load dot P H P. एक बार देख लेते हैं फाइल बराबर आ गई है कि नहीं आई, क्योंकि अगर फाइल नहीं आई होती तो क्या होता, यहाँ पे हमारे पास एरर आ जाती। अब यहाँ पे मैं यूज करने वाला हूँ नेम स्पेस का। अगेन नेम स्पेस के बारे में अब मैं आपको कुछ यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी हम लोग इसके बारे में वीडियो जो था ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की जब हमने बात करी थी तब हम लोग इसे बना चुके थे। तो मैं यहाँ पे इसको जो नेम स्पेस है उसको यूज कर लेता हूं। अब मुझे एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा एनालाइजर का, तो मैं बोल देता हूं obj is equal to new analyzer और इसमें एक मेथड है गेट सेंटीमेंट। तो मैं बोल सकता हूं यहां पे result is equal to obj get sentiment. Let's say let's say मैं यहां पे डाल देता हूं Vishal. मैंने एक Vishal नाम का टेक्स्ट डाला, मुझे देखना है कि इसका सेंटीमेंट क्या है। ऑब्वियस सी बात है कि न्यूट्रल सेंटीमेंट है, ना तो ये पॉजिटिव है ना ही ये नेगेटिव है। तो एक बार चलते हैं और इसे रन करके देख लेते हैं। तो अब आप यहां पे देख सकते हैं, मैं स्क्रीन थोड़ा बड़ा कर देता हूं। अब देखिए यहां पे एनईजी का जो मतलब है, ये कंपाउंड को आप इग्नोर करिएगा अभी के लिए। एनईजी का मतलब था नेगेटिव, एनईयू का मतलब है न्यूट्रल और पीओएस का मतलब है यहां पे पॉजिटिव। तो ये जो मैसेज है ये पूरे का पूरा जो है पॉजिटिव है, इसलिए आपको यहां पे जो सॉरी ये जो है पूरे का पूरा ओवरऑल मैसेज यहां पे न्यूट्रल है, इसलिए आपको यहां पे वन दिखा रहा है। जैसे मैं यहां पे बोल देता हूं आई लाइक you. अगर मैं इस पे जाऊं और इसको एक बार रन करें, अब देखिए चेंज हो गया। यहां पे अगर आप देखेंगे पॉजिटिव पे है 0.714 आउट ऑफ 1 में से ये बता रहा है, और न्यूट्रल में यहां पे बता रहा है ये 0.286, मतलब ये बता रहा है कि ये मोर टुवर्ड्स पॉजिटिव है। इसी के साथ अगर मैं यहां पे डाल दूं, इसकी जगह पे हेट कर दें और इसको अगर मैं रन करके देखूं, देखिए चेंज हो गया इस बार मेरा। अब ये बता रहा है कि ये जो मैसेज है, ये टेक्स्ट है, फ्रेज है, ये मोर टुवर्ड्स नेगेटिव है और उसके बाद न्यूट्रल है, और पॉजिटिव में तो ये कहीं पे भी नहीं आती है। इसी तरीके से अगर मैं एक ऐसी चीज डाल दूं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती, लेट्स से मैं यहां पे कुछ भी डाल देता हूं, तो ये इसको अब न्यूट्रल बता देगा क्योंकि उसको समझ में नहीं आया यहाँ पे। तो सिंपल है, आप इस तरीके से इसे यूज कर सकते हैं। एक फॉर्म के तरीके से करना है तो जब भी कोई फॉर्म पे सबमिट करेगा, पोस्ट के थ्रू आप यूजर का जो डेटा है वो ले सकते हैं और उसके बाद यहां से इसे कॉल कर सकते हैं। मेरा जो रिक्वायरमेंट है एनालिसिस सिस्टम है, और वो बेसिकली मैं बना रहा हूँ यहाँ पे ट्विटर के लिए कि ट्विटर का सारा डेटा मैं फैच कर रहा हूँ और उसमें से कितना डेटा मेरा Sentiment Analysis के बेस पे मुझे दिखाना है। तो मैं क्या करूंगा, इसका एक फंक्शन बना लूंगा और जब भी कोई डेटा मुझे मिलेगा यहां से उसे पास करा के उसका जो एनालिसिस आ रहा है, सेंटिमेंट आ रहा है, उसको उठा के डीबी में डाल दूंगा, डेटाबेस में डाल दूंगा। जहां से जब मुझे ट्रैक करना है कि किसी पर्टिकुलर चीज पे कितना किस तरीके का सेंटिमेंट आ रहा है, तो वो सारी की सारी चीजें मुझे मिल सकती है। छोटा सा कोड है, कहीं पे भी अगर आप इसको यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। एक बार मैंने आज तक यूज़ किया है और रिजल्ट मुझे काफ़ी अच्छा मिला था। फ्री है, कोई पेड वर्जन नहीं है। एक चीज़ और है, मैंने यहाँ पे यूट्यूब पे और गूगल पे बहुत सारी ऐसी भी सर्विस देखी हैं जो आपको ये बोलेंगी कि हम आपको एपीआई प्रोवाइड करेंगे इसके लिए, और वो भी ये सेम टू सेम लाइब्रेरी को इनबिल्ड यूज करते हैं और आपसे पेड में कुछ ले लेंगे, हर डेटा का बोलेंगे एक पैसा कुछ ज़्यादा, एक रुपए के एग्जाम्पल बता रहा हूँ, एक रुपए के अंदर सौ डेटा आप यहाँ पे निकाल के दे सकते हैं, तो वो आपको एपीआई दे देंगे और इंटरनली वो सेम टू सेम चीज़ कर रहे होंगे। तो उन सब चीज़ों की जगह सिंपल मेथड है इसका, अगर आप कहीं पे यूज करना चाहें तो आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। तो ये था गाइस हमारा आज का video, quick video regarding sentiment analysis. और जो लाइब्रेरी है हमारी गिटहब की, उसका नाम है यहाँ पे PHP sentiment analyzer. Link मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। सेम टू सेम कोड जो मैंने लिखा है उसको मुझे देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सेम कोड अगर मैं आप गिटहब पे भी जाएंगे तो आपको यहाँ पे भी सेम टू सेम वही कोड यहाँ पे दिख जाएगा। इमोजी भी ये डिटेक्ट कर लेता है और उसके बारे में बता देता है अगर आप यहाँ पे निकालना चाहते हैं तो। तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो, पसंद आया आपको इसको लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Thank you friends.